सिविल होस्पिटल अम्दाबाद करोडो लोको ना सारा स्वाक्ते बाटे सहाई रूप बनी छे परन्तु जिर्ण थता बिल्डेंग्स तथा दर्दी ओनी सतत वत्ती जती संख्या अने ए उप्रांत आधुनिक मेडिकल टेकनोलोजी ना कारणे अपग्रेड थवानी जरुरियातने अनुलक्षी ने तटकालीन मुख्य मंत्री अने स्वप्न द्रश्टा वड़ा प्रधान श्री नरेंद्र भाई मोधी ए सिविल होस्पिटल अम्दाबाद ने अत्या धुनिक मेडिसिटी तरीके विक्साबवानू मास्टर प्लानिंग करी चार नवी वर्ल्ड क्लास सुविधा धरावती होस्पिटल नू आजे लोकलाडी ला प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोधी ना हस्दे लोकार पण मेडिसिटी लोगो नू अनावर माता अने बालक माते अत्यादुनिक सुविधा होती सज्ज 602 नी होस्पिटल जेमा 100 बैड बालकोना आईसीउ माते छे साथेज 27 मोडिलर ओपरेशन थियेटर साथे 600 बैडनी सुपर स्पेशाल्टी होस्पिटल जेमा नियूरो सर्जरी, नेफ्रलोजी, यूरोलोजी, काडियो थोरासिक, बगेरेनी स्पेशाल्टी सर्विसिस आफ़वामाव छे आ पांसो नेव बैडनी क्षमता धरावती, ओगनिस हाई एंड ओपरेशन थियेटर, 3T MRI अने साइबर नाइफ जेवा हाई टेक साधनों थी सज, कैंसर सामे लड़त आफ़वा तैयार छे, कैंसर होस्पिटल 255 बैड धरावती, MJ इंस्टिटीट ओफ अप्थेल्मोलोजी, पश्ची भारत मी सौथी मोटी अने अध्यतन आइफ हॉस्पिटल अम्दाबाद, जे मां 10 हाई एंड अने 2 मोडिलर आपरेशन थियेटर मां आखने विश्वस तरिये सारवार अपाशे 377 अत्यादुनिक डेंटल चेर, बालको नादात मी सारवार माटे अलाईदो विभाग अने दात ना तमाम रोगों नी अध्यतन सारवार 388 अत्यादुनिक डेंटल चेर, आपरेशन विश्वस तरिये विश्वस तरवार अध्यतन सारवार अध्यतन थे क्मार अध्य आध्यतन थे अध्यतन सारवार रिमोट पर क्लिक कर डिजिटल अनावरन के लिए फिर एक बार माननिय प्रधान मंत्री जी से अनुरोद करते हैं वीडियो लिंक से जुड़े हैं हमारे साथ माननिय केंद्रिय राज्यमंजी से जस्वन सीजी भावोर ये योजना शियासी करोर रुपयों की लागाद से बनी और आप अनुरोद करते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी से कि आप पार्टन और भीलिडी के बेच नवदिनवित रेलवे लाइन पर पहली मालगाडी को हरी जंडी दिखा कर प्रस्थान करवाएं इसके पहले एतिहासिक सफर पर पार्टन के सांसद श्री लीला धर्वाघेला वीडियो लिंक से जुड़े हैं ये योजना रुपय तीन सो तीस करोड की लागत से बनी है धन्यवाद और अनन गोधरा रेलवे लाइन डबलिंग प्रोजेक्ट का डिजिटल शीलान्यास करने के लिए अनुरोध करते हैं फिर एक बार माननिय प्रधानमंत्री जी से ये योजना 692 करोड की लागत से बनी है ये माल गाड़ी का एतिहासिक प्रस्थान करवाया माननिय प्रधानमंत्री जी ने अधनियोध और अनंगोध्रा रेलवे लाइन डबलिंग प्रोजेक्ट का डिजिटल शीलान्यास करने के लिए अनुरोध करते हैं माननिय प्रधानमंत्री जी से ये योजना 692 करोड की लागत के बनी है धन्यवाद माननिय वा अन्य अतितिगन आज लोथल गुजरात में रुपए 489 करोड के खर्च से भारत सरकार द्वारा बनाए जाने वाले विश्वस्तरिय समुद्री विरासत संग्रहालाय का भी डिजिटल शीलान्यास करने के लिए माननिय प्रधानमंत्री जी से विनम्र अनुरोद करते हैं नैशनल मेरिटाइम हेरिटेज कॉंपलेक्स के इस डिजिटल शीलान्यास में जल तरंग का संगीत, जल का तरंगों का और नौका परिवहन की समुद्री विरासत का प्रफीट है धन्यवाद माननिय प्रधानमंत्री जी आपका माननिय प्रधानमंत्री जी के सर्जनात्मक वप्रबध नेतरुत्व को एक और सिदी है आई। सिर्श्मान भारत orada प्रधानमंत्री वंज प्रफेंगे शेविड़िटिया थे एप्रदिट खीचिए लिचिती कि अदकीत मैं वरदानमंत्री यह than लोटल, the 375-acre site, is spread in two parcels, the master plan and the museum design draw on these influences of ancient built forms, orderliness and richness in planning of towns and the central theme of a civilization enriched by its diverse maritime history, the iconic landmark National Maritime Museum, like the citadel, will be situated at the edge of the central lake. in the upper town, the overall narrative is explained in 14 sections, the myth, people land and the sea, sea and maritime during Harappan times, maritime tradition during Vedic period to pre-Maurian period, maritime contract and trade during ancient Indian and emergence of mercantile society, ancient ports of the west-south and north-south. and east coast, maritime history of the Indian Ocean, the traditional navigation techniques, the landing of Vasco da Gama and the arrival of Europeans, the impact of maritime on Indian society, the ship builders of India, Indian maritime post-independence, maritime archaeology and oceanic research, Indian and the world maritime traditions, The maritime theme park will indulge and educate the visitors about the rich maritime heritage of the country, through a holistic and immersive experience. One can also indulge in various other activities, like the sound and light show, boat races and various rides, the complex will also offer facilities like a maritime based resort and mice. The maritime research and training institute is also planned at the complex, thus, the maritime heritage complex, including the National Maritime Museum, will be developed as a destination at par with similar global campuses. अप्रदानिये प्रधानिये प्रधान्मंत्री जी के सर्जनात्मक्व प्रबुद्ध नेत्रित्व को एक और सिध्धी प्राप्त है, आयुश्यमान भारत प्रधान्मंत्री जन आरोग्यय योजना, PMJ, जिसके अंतरगत, गुजरात के शहरी एवं ग्रामीन इलाकों के सव दो सो करोड परिवारों को प्रतिवर्ष रुपे पांच लाग तक का आरोग्य कवच गोल्ड कार्ड दिया जाएगा, आज मानन ये प्रधान्मंत्री जी प्रतीक स्वरूप इन में से दो लाभारतियों को ये गोल्ड कार्ड प्रदान करेंगे, सबसे पहले आमंत्रित करत करते हैं श्रीमती मनीशा बैन वनकर को और साथ ही आमंत्रित करते हैं श्री प्रकाश भाई सोलंकी को माननिय प्रधानमंत्री जी ने अपने आरोग्य अभिगम में इल्नेस नहीं वेलनेस इंश्रेंस से कहीं ज्यादा अश्रेंस को महत्व दिया है धन्यवाद माननिय प्रधानमंत्री जी आपका सौगंध मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं जुकने दूँगा मैं देश नहीं मिटने दूँगा 2014 में किया ये वादा जिन्होंने प्रतीक्षन निभाया जिनकी जिद है कि भारत देश न कभी रुकेगा न ठकेगा न जुकेगा सिर्फ आगे बढ़ेगा विकास करेगा जो कहते हैं वो कर दिखाने का मादा रखते हैं संकल्प से सिध्धी जिनका जीवन मंत्र है ऐसे पुरुशार्थ, लोक संपर्क और द्रिड इच्छा शक्ती के परियाए नॉन स्टॉप इंडिया, आईश्चमान भारत, स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत डिजिटल इंडिया के माननिय प्रधान मंत्री जी श्री नरेंद्र मोधी जी को आईए जोरदार तालियों के साथ आमंत्रित करते हैं आपके भाष्ण के लिए सबसे पहले आप अमारे देश के वीर जवानों के नाम अपना मोबाइल फोन निकाल करके इसकी बैटरी फ्लेश चला करके हम वीरों का सम्मान करेंगे हर किसी के मोबाइल फोन की बैटरी और उसको चालू रखिये मैं तीन जैकारा बुलवाऊंगा आप सबको आप आप सबको भी तीन जैकारा बोलना है यह भारत माता के जैकारे है पराकरमी भारत के लिए भारत माता की विजए भारत के लिए भारत माता की देश के वीर्द जमानों के लिए भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद आपका गुजरात के लोग प्रियम मुख्य मंत्री स्री विजाय रुपानी जी उपमुख्य मंत्री नितिन जी गुजरात सरकार में मंत्री प्रदीपसी जी किशोर कनानी जी संसद में मेरे साथी किरीडवाई सोलंकी विधायक जितुबाई वागानी प्रदीपबाई परमार एमदाबाद की मेयर स्रीमती बिजल्मेन और यहां पधारे हुए सबी उत्साही पैरे भाईयों और बेहनों मन करता है आज बहुत कुछ बता दूँ आज एमदाबाद के विकास के लिए यहां के जन जन के लिए अइतिहासिक दीन है थोड़ी देर पहले एमदाबाद मेट्रों के पहले फेज का लोकारपन हुआ है और साथ साथ दूसरे फेज का सिलान्याद भी हुआ है और अभी यहां पर अहमदाबाद की ही नहीं बलकि गुजरात की देश की एक बहुत बड़ी स्वास्त सुविधा का लोकारपन किया गया है अहमदाबाद के जीवन को बदलने वाले इन प्रोजेस के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आपी की तरह आज मेरा भी बरसों पुराना सपना पुरा हुआ है यहां आने से पहले मैंने अमदाबाद मैट्रों में सपर किया उस दर्यान लोगों का उत्सार और उनकों खुशी को अनुभव किया सच में मन आनंद से भर गया उत्रायन में जैसे लोग छट पर होकर के पतंग उड़ाते हैं वैसे ही आज छट पर खड़े होकर लोग अपनी मैट्रों का स्वागत कर रहे थे पूरे रास्ते बर शायद ही कोई छट ऐसी हो जिस पर लोग न जमेवियों हो मैट्रों एम्दाबाद वाश्यों का बहुत बड़ा सपना वो आज हकीकत में बदल गया साथियों पहले चरण पर तो मैट्रों चल पड़ी है दूसरे चरण का सिलान्याद भी आज हो गया है एक काम खत्ब और दूसरे पर काम शरूर ये भी हमारी सरकार की और एक विशेस्ता है एक हो जाए तो हम सोते नहीं हैं दूसरे के लिए तैयर ही करते हैं आप क्या समझें मैं क्या कह रहा था अपने अपने हिसाब से मतलब निकानला सिर्प कॉंग्रेस को ही आता है आप ऐसा मत कीजिए दस जार करोड रुपे से जादा की लागत से बन रही इस मैट्रो से एहमदाबाद के लोगों के जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है लाखो एहमदाबादियों को इसका लाभ होने वाला है कलपना कीजिए दफ्तर जाने वाले साथियों को यहां के उद्यमियों को स्कूल कॉलेज जाने वाले विद्यार्थियों को कितनी राहत मिलने वाली है समय की कितनी बचत होने वाली है इससे एहमदाबाद में ट्राफिक से जुड़ी समस्याओं को कम होगी ही परियावरन का नुक्षान भी कम होगा और हमने और हमारा आप जानते हैं पुराना मंत्रा जिसका सिलान्यास हम करते हैं उसका उद्रगार रन भी हम ही करते हैं इसका मतलब क्या हुआ? ने इसका मतलब क्या हुआ? ने इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि आज जो मेट्रो का सिलान्यास किया है तीन, चार, पांच साल जब भी उसका काम पुरा होगा हम मौजूद होंगे और यह सब कैसे हो रहा है आपके आसिरवाद से हो रहा है साथियों देश को ट्रांसपोर्ट की ये सुमीदा देने के लिए हमारी सरकार कितनी गंबीरता से कायर कर रही है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि साल 2014 तक ये आकड़ा याद रखना कुछ बुद्धिमान लोग आकड़ी भूल जाते हैं मेरे जैसे साधे सीधे वेक्ती की तरह आप भी याद रखिये 2014 के पहले जब रिमोट कंट्रोल सरकार चलती थी 2014 तक देश में मेट्रो का नेटवर्क सिरफ पूरे देश में 200 किलोमेटर था अब सिती ये हैं कि देश में मेट्रो का अपरेशनल नेटवर्क और 55 महिने का ही एक हिजाब दे रहा हूँ मैं आज करीब करीब 650 किलोमेटर तक पहुचा है